दोस्तों, ये बात तो आप लोग जानते हो कि बॉलीवुड के चॉकलेटी बॉय यानी कि रणबीर कपूर की फिल्म ब्रह्मास्त्र को बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए दो दिन हो चुके हैं। यानी कि आज इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर तीसरा दिन है, यानी कि भाई पहले वीकेंड का आखिरी दिन। तो भाई ये फिल्म दूसरे दिन बॉक्स ऑफिस से कितने का कलेक्शन कर सकती है और दो दिनों के कलेक्शन के माध्यम से ये फिल्म कितने का बिजनेस करती नजर आ रही है बॉक्स ऑफिस पर, ये सारी जानकारियां मैं रखूंगा आपके सामने अब। तो भैया बने रहिएगा हमारे साथ अंत तक। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION में। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं आप लोगों के सामने ब्रह्मास्त्र के दूसरे दिन के कलेक्शन रिपोर्ट को बताऊं कि उससे पहले मैं आप लोगों को एक बात तो ज़रूर कहना चाहूँगा कि भैया इस फिल्म के पहले दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन रिपोर्ट ने भैया मुझे पूरी तरह से हिला कर रख दिया है। यानी कि भैया कल जब इस फिल्म का प्रोड्यूसर फिगर हम लोगों के सामने आया, उसको देखने के बाद तो भैया मुझे इस बात पर यकीन ही नहीं हो रहा है कि भाई जिस फिल्म को लेकर इतना नेगेटिविटी फैला हुआ है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, वो फिल्म पहले दिन वर्ल्ड वाइड 75 करोड़ का बिजनेस कर गई है मेरे भाई। ये प्रोड्यूसर फिगर कल ही हम लोगों के सामने आया था और इस पर एक वीडियो मैं कल बताने वाला था, लेकिन भाई कल मेरे गांव में एक जुलूस निकला हुआ था जिसकी वजह से पावर कट था और मैं काम नहीं कर पाया। तो भैया मैंने सोचा कि भैया इस बात पर भी मैं जिक्र करूंगा अपने इस रिपोर्ट में। तो अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि भैया पहले दिन इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर कैसा कलेक्शन मिला है मेरे भाई। तो दोस्तों, इस फिल्म के पहले दिन का जो ट्रेड फिगर हम लोगों के सामने आया था वो आंकड़ा था 68 करोड़ 50 लाख रुपीस का। और उसके बाद इस फिल्म का जो प्रोड्यूसर फिगर हम लोगों के सामने आया वर्ल्ड वाइड वाला, वो रहा 75 करोड़ का। यानी कि भैया ऑल लैंग्वेज के माध्यम से ये फिल्म ट्रेड फिगर के माध्यम से इंडिया से जो कलेक्शन कर रही थी वो आंकड़ा था 36 करोड़ 50 लाख रुपीस का। और उसके बाद इस फिल्म का ऑल लैंग्वेज का जो प्रोड्यूसर फिगर हम लोग के सामने आया इंडिया वाला, उसके माध्यम से ये बात हमें पता चली कि भैया इस फिल्म ने इंडिया से 42 करोड़ का बिजनेस किया है। यानी कि भैया हिंदी लैंग्वेज में इस फिल्म को ट्रेड फिगर के माध्यम से जो कलेक्शन मिला पूरे इंडिया से थ्री डी और टू डी वर्जन के माध्यम से, तो वो आंकड़ा रहा 31 करोड़ 75 लाख रुपीस का। और उसके बाद अगर हम लोग बात करें भैया प्रोड्यूसर फिगर की, तो भैया प्रोड्यूसर फिगर के माध्यम से इस फिल्म को हिंदी लैंग्वेज में जो कल इंडिया से कलेक्शन मिला था वो आंकड़ा था 37 करोड़ का। उसके बाद अगर हम लोग बात करें भैया इस फिल्म के ओवरसीज़ के कलेक्शन की, तो भैया ओवरसीज़ से इस फिल्म को जो पहले दिन कलेक्शन मिला है वो आंकड़ा है 3.3 मिलियन डॉलर का। यानी कि इंडियन करेंसी में बात करें तो 26 करोड़ 50 लाख रुपीस का बिजनेस इस फिल्म ने भाई अब्रॉड से भी किया पहले दिन। यानी भैया पहले दिन इस फिल्म को छप्पड़ फार कमाई मिली है पूरे विश्व से, जिसको देखने के बाद हम ये बात कह सकते हैं कि भाई इसको बोलते हैं जनता की असली ताकत।
भैया जनता की ताकत जिसके साथ जुड़ जाए वो सुपर हीरो बन जाता है मेरे भाई। यानी कि भैया जिस फिल्म को लेकर ये बात कही जा रही थी कि जनता ही इस फिल्म का बहिष्कार कर देगी, वही जनता इस फिल्म को इतना ज़बरदस्त ओपनिंग देती नजर आ रही है बॉक्स ऑफिस पर। और भाई ये जो सिलसिला है वो दूसरे दिन भी बरकरार रहने वाला है मेरे भाई। यानी कि भैया दूसरे दिन इस फिल्म को ऑल लैंग्वेज के माध्यम से जो कलेक्शन मिलता नजर आ रहा है पूरे इंडिया से, वो आंकड़ा है 40 टू 45 करोड़ का। यानी कि भैया ये फिल्म हिंदी लैंग्वेज के माध्यम से 2D और 3D version में जो कलेक्शन कर सकती है दूसरे दिन, वो आंकड़ा रहेगा 36 करोड़ से लेकर 39 करोड़ तक का। और उसके बाद अगर मैं बात करें भैया वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की, तो भैया दूसरे दिन भी ये फिल्म वर्ल्ड वाइड 70 टू 75 करोड़ का बिजनेस करती नजर आ रही है। यानी कि भैया ये फिल्म बहुत ही आसानी से दो दिनों में 138 करोड़ से लेकर 143 करोड़ 50 लाख रुपीस तक का बिजनेस कर सकती है। यानी कि भैया दो दिनों में इस फिल्म को ऑल लैंग्वेज के माध्यम से भाई जो कलेक्शन मिलता नजर आ रहा है वो आंकड़ा है 76 करोड़ 50 लाख रुपीस से लेकर 78 करोड़ 50 लाख रुपीस तक। और उसके बाद अगर हम बात करें भैया कि इस फिल्म को दो दिनों में हिंदी लैंग्वेज के माध्यम से कितने तक का कलेक्शन मिल सकता है, तो वो आंकड़ा है 67 करोड़ 75 लाख रुपीस से लेकर 70 करोड़ 75 लाख रुपीस तक का। यानी कि भाई दो दिनों में ये फिल्म छप्पड़ फार कमाई करते हुए 150 के आंकड़े के करीब पहुंचती नजर आ रही है। और ऐसा इस फिल्म के साथ क्यों हो रहा है, तो भैया दूसरे दिन भी इस फिल्म को हिंदी लैंग्वेज में बहुत ही ज़बरदस्त ऑक्यूपेंसी रेट मिला है थ्री और टू वर्जन के माध्यम से। तो भाई इस फिल्म को हिंदी लैंग्वेज के माध्यम से थ्री वर्जन में जो कल मॉर्निंग के शो में ऑक्यूपेंसी रेट मिला था वो आंकड़ा था 36.35% का। उसके बाद आफ्टरनून के शो में इस फिल्म को थ्री वर्जन के माध्यम से जो ऑक्यूपेंसी रेट मिला हिंदी लैंग्वेज में वो आंकड़ा रहा 51.6% का। उसके बाद इवनिंग के शो में इस फिल्म को थ्री वर्जन के माध्यम से हिंदी लैंग्वेज में जो ऑक्यूपेंसी रेट मिला वो आंकड़ा रहा 62.59% का। और उसके बाद नाइट के शो में भी इस फिल्म को 62.44% का ऑक्यूपेंसी रेट मिला थ्री वर्जन में हिंदी लैंग्वेज के माध्यम से। यानी भैया थ्री वर्जन में तो ये फिल्म धमाकेदार बिजनेस कर रही है हिंदी लैंग्वेज के माध्यम से। उसके बाद कल इस फिल्म को हिंदी लैंग्वेज के टू वर्जन में भी जबरदस्त ऑक्यूपेंसी रेट मिला है मेरे भाई। यानी भैया कल इस फिल्म को टू वर्जन के माध्यम से हिंदी लैंग्वेज में मॉर्निंग के शो में जो ऑक्यूपेंसी रेट मिला था वो आंकड़ा था 20.88% का। उसके बाद आफ्टरनून के शो में इस फिल्म को 29.43% का ऑक्यूपेंसी रेट मिला। उसके बाद इवनिंग के शो में इस फिल्म को 36.81% का ऑक्यूपेंसी रेट मिला। और उसके बाद भैया नाइट के शो में इस फिल्म को 2D version के माध्यम से हिंदी लैंग्वेज में 44.71% का ऑक्यूपेंसी रेट मिला है। और भाई इन्हीं आंकड़ों की मदद से ये फिल्म बहुत ही आसानी से 150 करोड़ के बिजनेस को छूती नजर आ रही है दो दिनों में। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।